हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel E S smart classes में। सीटेट का सेकंड पेपर में अगर आप लोगों का सब्जेक्ट SST है तो उसके लिए आपको ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी सब कुछ पढ़ना पड़ेगा। NCERT का पेडागॉजी अलग से, क्योंकि 40 नंबर का जो 40 क्वेश्चन आपके आते हैं वो NCERT के ही आते हैं। तो आज की ये क्लास आपकी ज्योग्राफी की छठवीं क्लास है और यहाँ से आपकी CLASS-6 की NCERT की बुक कंप्लीट हो जाएगी, ज्योग्राफी वाला पोर्शन। चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको आगे भी मिलते रहें। आज का देखिए चैप्टर है आपका चैप्टर 6, हमारा देश भारत। बहुत ही अच्छा चैप्टर है, भारत से संबंधित, इंडिया से संबंधित बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इसमें। और यहाँ से आपकी CLASS-6 की ज्योग्राफी की बुक भी कंप्लीट हो जाएगी। स्टार्ट करते हैं। हमारा देश भारत। भारत एक बहुत बड़े भौगोलिक विस्तार वाला देश है। भारत का जो भौगोलिक विस्तार है बहुत ज़्यादा है। उत्तर में यह हिमालय के ऊंचे शिखरों से घिरा है, पश्चिम में अरब सागर, पूरब में बंगाल की खाड़ी तथा दक्षिण में हिंद महासागर भारतीय प्रायद्वीप के तटों पर लहराते हैं। ये देखिए भारत का मैप भी देख लीजिए। भारत जो होता है उत्तर में देखिए यहाँ पर इसके हिमालय है, उत्तर में ये हिमालय से घिरा हुआ है। दक्षिण में देखिए हिंद महासागर है इसके। अगर पूरब की बात करें तो पूरब में बंगाल की खाड़ी है और पश्चिम में अरब सागर है। ये मैप अपने दिमाग में रखिएगा तो आपको याद रहेगा कि किधर आपका बंगाल की खाड़ी, किधर किधर अरब सागर, कहाँ पर हिमालय और कहाँ पर आपका हिंद महासागर। यहाँ पर देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं सभी को मैंने हाईलाइट कर रखा है। इसका पीडीएफ भी मैं अपने व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगी। वीडियो देखने के बाद एक बार पीडीएफ भी देख लीजिएगा, सारी चीज़ें आपकी कंप्लीट हो जाएंगी। नेक्स्ट है देखिए भारत का जो क्षेत्रफल है 32 लाख वर्ग किलोमीटर है। उत्तर में लद्दाख से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक इसका जो विस्तार है 3200 किलोमीटर तथा पूरब में अरुणाचल प्रदेश से लेकर पश्चिम में कच्छ तक इसका विस्तार 2900 किलोमीटर है। तो पूरा क्षेत्रफल भारत का कितना है तो 32 लाख वर्ग किलोमीटर है। देखिए मोटा मोटा नक्शा आपको आना चाहिए, मैं यहाँ पर बना देती हूँ, बहुत अच्छा तो नहीं बन पाएगा लेकिन मोटा मोटा बना देती हूँ। ये मान लीजिए भारत का आपका नक्शा है। तो देखिए यहाँ पर कह रहा है कि लद्दाख से उत्तर में, ये आपका उत्तर है और नीचे वाला दक्षिण है। तो उत्तर में लद्दाख से लेकर मतलब ये वाली जो आपकी दूरी है ये है 3200 किलोमीटर। कन्याकुमारी आपका यहाँ पर है तो ये है 3200 किलोमीटर। और अगर पूरब में अरुणाचल प्रदेश, ये यहाँ पर है अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश से कच्छ तक की बात करें, गुजरात में यहाँ पर कच्छ है तो यहाँ तक की बात करें तो इसकी दूरी है आपकी 2900 किलोमीटर, याद रखिएगा। नेक्स्ट है ऊंचे ऊंचे पर्वत भारतीय मरुस्थल, उत्तरी मैदान, असमानी, असमान पठारी सतह, तटीय भाग एवं द्वीप समूह स्थल रूपों की विभिन्नता को दर्शाते हैं। यहाँ जलवायु, वनस्पति, वन्य जीवों के साथ साथ भाषा एवं संस्कृति में भी बहुत भिन्नता है। इस भिन्नता में भी हम एकता को पाते हैं जो हमारी परंपराओं को दिखती है। यही कारण है कि हम एक राष्ट्र में बंधे हैं। वर्ष 2011 से अब तक भारत की आबादी 120 करोड़ से अधिक हो चुकी है। यह चीन के बाद विश्व का दूसरा सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है। देखिए 2011 की जो जनगणना के बाद कितनी आबादी थी, 120 करोड़ थी। जनसंख्या में बात करें तो भारत का विश्व में दूसरा स्थान है और विश्व में जनसंख्या में पहला स्थान किसका है तो चीन का है। आगे बढ़ेंगे स्थिति, भारत की स्थिति के बारे में यहाँ पर देखिए बताया जाएगा कि भारत जो है उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। इसके पहले वाले चैप्टर में मैंने विश्व का मानचित्र दिखाया था। तो विश्व के मानचित्र में आपका एशिया जो था वो उत्तरी गोलार्ध में था और भारत एशिया का ही एक भाग है।
तो भारत भी आपका उत्तरी गोलार्ध में हुई हुआ। तो कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री मतलब साढ़े तेईस अंश अक्षांश देश के लगभग मध्य से होकर गुजरती है। तो यहाँ पर देखिए कर्क रेखा जो होती है, तेईस डिग्री तीस मिनट या इसी को साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश कहते हैं। तो कर्क रेखा जो होती है, ये आपकी साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश देश के लगभग मध्य से होकर गुजरती है। कर्क रेखा भारत देश के बीच से होकर गुजरती है। दक्षिण से उत्तर की ओर भारत की मुख्य भूमि का विस्तार आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी तथा सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांशों के बीच है। ऐसे ही अगर पश्चिम से पूरब की बात करें तो देखिए पश्चिम से पूरब में भारत का विस्तार अड़सठ डिग्री सात मिनट पूरब से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के बीच है। मैप में देख लीजिए तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये देखिए अगर इसका उत्तर से दक्षिणी विस्तार देखें तो ये देखिए आठ डिग्री वाली ये रेखा जा रही है, अक्षांशी रेखा है ये, तो आठ डिग्री अच्छा आठ डिग्री चार मिनट इसमें दिया हुआ है। तो यहाँ से देखिए आठ डिग्री से थोड़ा ऊपर है तो यही हो जाती है आपकी आठ डिग्री चार मिनट से उत्तरी अक्षांश से लेकर ऊपर भी मैं आपको दिखा देती हूँ सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश तक है। तो देखिए ये आपका बत्तीस हो गया, इसके ऊपर हम यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर देखिए आपका सैंतीस डिग्री छः मिनट आएगा। तो नीचे आपका कितना था आठ डिग्री चार मिनट और ऊपर हो जाता है सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश तक इसका विस्तार है। ये देखिए उत्तरी अक्षांश वाला हो गया। अब देशांतरी विस्तार की हम बात करें तो यहाँ पर देखिए अड़सठ डिग्री सात मिनट से इधर पंचानवे डिग्री पच्चीस मिनट तक, सॉरी संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट तक। तो ये देखिए आपका हो गया अक्षांशी और देशांतरी विस्तार। मैप में भी मैंने आपको दिखा दिया ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अगर हम विश्व को पूर्वी एवं पश्चिमी गोलार्ध में बांटते हैं तो भारत की स्थिति किस गोलार्ध में होगी? तो देखिए पूर्वी वाला भाग इधर होता है, पश्चिमी वाला भाग इधर होता है, ऊपर उत्तरी और नीचे दक्षिणी। तो अगर पूर्वी पश्चिमी गोलार्ध में बांटते हैं तो भारत की जो स्थिति होगी वो आपकी पूर्वी गोलार्ध में होगी। भारत जो है उत्तर और पूर्वी गोलार्ध का भाग है। आगे देखिए बढ़ेंगे। बहुत बड़े देशांतरी विस्तार लगभग 29 डिग्री के कारण यहाँ के दो छोर पर स्थित स्थानों के स्थानीय समय में बहुत अधिक अंतर हो सकता है। इस तरह की दूरी पर स्थित दो स्थानों के बीच अंतर का समय लगभग दो घंटे का होगा। जैसा कि पहले आपने पढ़ा है, मानचित्र वाले चैप्टर में मैंने पढ़ाया था कि प्रत्येक एक डिग्री देशांतर के लिए स्थानीय समय में चार मिनट का अंतर होता है। पश्चिम में गुजरात की अपेक्षा पूर्व के अरुणाचल प्रदेश में सूर्योदय का समय दो घंटे पहले होता है, क्योंकि देखिए यहाँ पर एक डिग्री अंतर में कितना समय बढ़ेगा, चार मिनट का अंतर होगा। जिसने भी मानचित्र वाला चैप्टर ना देखा हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ा हुआ है, वहाँ से देख सकते हैं, वहाँ से आपका ये क्लियर हो जाएगा। इसीलिए देखिए पश्चिम में गुजरात, मतलब पश्चिम में गुजरात है और पूरब में है आपका अरुणाचल प्रदेश। तो गुजरात की अपेक्षा अरुणाचल प्रदेश में दो घंटे पहले सूर्योदय होता है, क्योंकि यहाँ पर देखिए चार मिनट का अंतर होता है। मतलब अरुणाचल प्रदेश में जब दोपहर के दो बज रहे होंगे तब गुजरात में आपके बारह बजेंगे, क्योंकि अरुणाचल प्रदेश का समय आगे होता है।
आप पहले पढ़ चुके हैं कि साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर के स्थानीय मान को भारत का मानक समय क्यों माना गया है, इसे यामोत्तर को भारत का मानक यामोत्तर भी कहा जाता है। ये देखिए मैं मानचित्र वाले चैप्टर में पढ़ा चुकी हूँ। नेक्स्ट देखिए भारत के पड़ोसी देश, सात देशों की स्थलीय सीमाएं इसकी सीमाओं से जुड़ी हैं। भारत जो देश है तो सात अलग अलग देशों की स्थलीय सीमाएं जुड़ी हैं, जो मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ। तो यहाँ पर देखिए पहला तो आपका हो गया पाकिस्तान, दूसरा हो गया अफगानिस्तान। ये देखिए अफगानिस्तान की थोड़ी सी सीमा यहाँ से लग रही है। दो हो गए आपके, तिब्बत हो गया तीन, चीन हो गया चार, नेपाल हो गया पाँच, भूटान हो गया छः। ऐसे ही देखिए आपका यहाँ पर हो जाएगा बांग्लादेश सात। एक देखिए यहाँ पर है म्यांमार। यहाँ पर देखिए जो तिब्बत है ये आपका चीन के अंतर्गत ही आ जाता है, तो इसको हम अलग अलग नहीं गिनेंगे। तो यहाँ पर देखिए छः वो हो गए, एक हो गया आपका म्यांमार। आगे बढ़ेंगे, ये देखिए यहाँ पर भारत राजनैतिक का पूरा मैप भी यहाँ पर दिया हुआ है। पीडीएफ में आप लोग इसको देख लीजिए अच्छे से तो समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पर चीज़ें दी हुई हैं कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, जैसे ये देखिए यहाँ पर पाकिस्तान के साथ बनी हुई है ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा, डॉट डॉट करके छोटे छोटे डॉट जो है राज्यीय सीमा है। जैसे देखिए ये यहाँ पर आंध्र प्रदेश हैदराबाद के बीच में जो छोटे छोटे डॉट बने हुए हैं ये राज्यीय सीमा है। जो ऐसे गोला है वो आपकी राजधानी शहर है और राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली है जो यहाँ पर है। ये देखिए तो भारत का मोटा मोटा नक्शा आप लोगों को आना चाहिए, कौन सा राज्य कहाँ पर है, मोटा मोटा आपके दिमाग में होना चाहिए। तो इसको एक बार अच्छे से चेक कर लीजिएगा ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना रहे, आपको मोटा मोटा नक्शा इसका दिमाग में आपके बना रहे, इससे कोई क्वेश्चन आपका गलत ना हो। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर देखिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि पाक जल संधि जो होती है भारत को श्रीलंका से अलग करती है। भारत और श्रीलंका देखिए यहाँ से अलग हो रहे हैं, छोटे यहाँ पर देखिए छोटे छोटे भाग हैं। तो यहाँ पर कौन सी जल संधि है, यहाँ पर है आपकी पाक जल संधि, याद रखिएगा। यहाँ पर देखिए फिर से भारत भौतिक का ये मैप दिया हुआ है, भौतिक मैप के पर्वत, पठार, नदियाँ ये सभी आ जाते हैं। तो देखिए इसमें सब कुछ दिया भी हुआ है, इसको भी आप पीडीएफ से चेक कर लीजिएगा तो आपके समझ में आ जाएगा। आगे बढ़ेंगे, देखिए दिल्ली भारत की राजधानी है। राज्यों का निर्माण मुख्यतः भाषाओं के आधार पर हुआ है। भौतिक विभाजन हम इसका देख लेते हैं। भारत में पाई जाने वाली भौतिक आकृतियाँ विभिन्न प्रकार की हैं, जैसे पर्वत हो गया आपका, पठार हो गया, मैदान, तट तथा द्वीप समूह। उत्तर में बर्फ से ढका हिमालय संतरी का कार्य करता है। हिमप्लसालय का मतलब होता है बर्फ का घर, याद रखिएगा। हिमालय पर्वत की तीन मुख्य समानांतर श्रृंखलाओं में बांटा गया है। सबसे उत्तर में स्थित श्रृंखला को बृहत हिमालय या हिमाद्री कहते हैं। इसी श्रृंखला में विश्व की सबसे ऊंची शिखर है। मध्य हिमालय या हिमाचल हिमाद्री के दक्षिण में स्थित है। तो देखिए सबसे ऊपर आपका कौन सा हो गया, बृहत हिमालय, उसके बाद हो जाता है आपका मध्य हिमालय। बहुत से लोकप्रिय पहाड़ी स्थान यहाँ स्थित हैं। पांच पहाड़ी स्थानियों के नाम नाम का पता लगाइए। शिवालिक सबसे दक्षिण में स्थित श्रृंखला है। यहाँ पर देखिए मैप में देख भी लीजिए कि सबसे पहले आपका यहाँ पर है बृहत हिमालय। यहाँ पर वर्ष भर बर्फ जमी रहती है, यहाँ पर कोई भी वनस्पतियाँ नहीं पाई जाती हैं। उसके बाद है आपका लघु हिमालय और उसके बाद देखिए सबसे दक्षिण में आ जाता है आपका शिवालिक वाला क्षेत्र। विश्व का जो सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है वो देखिए इसी बृहत हिमालय में, भारत में नहीं है लेकिन ये बृहत हिमालय में ही है।
आगे बढ़ेंगे। दक्षिण के हिमालय में भारत का उत्तरी मैदान स्थित है। ये मैदान समतल तथा सपाट है। ये मैदान सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र तथा इनकी सहायक नदियों के द्वारा लाए गए जलोढ़ निक्षेपों से बना है। नदियों के ये मैदान कृषि के लिए उपजाऊ भूमि प्रदान करते हैं। यही कारण है कि इन मैदानों में जनसंख्या अधिक है। हिमालय में देखिए भारत का उत्तरी मैदान पाया जाता है। हिमालय से जो नदियाँ निकलती हैं, वो अपने द्वारा जलोढ़ निक्षेप लाती हैं। इन्हीं जलेड़ जलोढ़ निक्षेपों से ये उत्तरी, भारत का उत्तरी मैदान बना हुआ है, जिसके कारण ये काफ़ी ज़्यादा उपजाऊ है और यहाँ यहाँ के मैदानों में अधिक जनसंख्या होती है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा उपजाऊ है, यहाँ पर पैदावार अच्छी होती है। नेक्स्ट, भारत के पश्चिमी भाग में भारतीय महामरुस्थल स्थित है। यह शुष्क, गर्म तथा रेतीला स्थल है। यहाँ वनस्पति की बहुत कम मात्रा है। उत्तरी मैदान के दक्षिण में प्रायद्वीपीय पठार हैं। इसकी आकृति त्रिभुजाकार है। इसका धरातल काफ़ी ऊंचा नीचा है। इस क्षेत्र में बहुत सी पहाड़ी श्रृंखलाएं तथा घाटियां स्थित हैं। इसके उत्तर पश्चिम में अरावली श्रृंखला स्थित है, जो विश्व की सबसे पुरानी श्रृंखला। याद रखिएगा, अरावली श्रृंखला जो है ये विश्व की सबसे पुरानी श्रृंखला है। अभी मैं मैप में आपको सब कुछ दिखाती हूँ। विंध्य एवं सतपुड़ा भी महत्वपूर्ण श्रृंखलाएं हैं। इन श्रृंखलाओं से होकर नर्मदा एवं तापी नदियाँ बहती हैं। ये पश्चिमी की तरफ बहने वाली नदियाँ हैं जो अरब सागर में गिरती हैं। ये देखिए, यहाँ पर आपकी अरावली श्रेणी है, राजस्थान में है ये। इसके बाद देखिए आपकी ये सतपुड़ा श्रेणी है और यहीं पर है आपकी विंध्य श्रेणी। तो यहाँ पर देखिए नर्मदा और तापी नदियाँ बहती हैं, जो ये ऐसी नदियाँ हैं जो पश्चिम की ओर बहती हैं, मतलब इधर से निकलती हैं और इधर जाकर गिरती हैं, अरब सागर में गिरती हैं। पश्चिमी घाट का विस्तार देखिए एक समान है, एक समान रूप से, जबकि पूर्वी घाट का विस्तार बीच में टूटा टूटा हुआ है तथा असमान है। मतलब जो पूर्वी पश्चिमी, पूर्वी वाला हिस्सा इधर हो गया तो इधर वाला जो विस्तार है वो ऐसे कटा छटा है, लेकिन जो पश्चिमी घाट का है वो एक समान है, जिसके कारण इन पठारों में खनिजों जैसे कोयला और लौह अयस्क की प्रचुरता, मतलब कोयला और लौह अयस्क की मात्रा पाई जाती है। पश्चिमी घाट के पश्चिम में तथा पूर्वी घाट के पूरब में तटीय मैदान स्थित हैं। पश्चिमी तटीय मैदान काफ़ी सकरे हैं, पूर्वी तटीय मैदान अपेक्षाकृत चौड़े हैं। वहाँ पूर्व की ओर बहने वाली कई नदियाँ हैं। महानदी, गोदावरी, कृष्णा तथा कावेरी बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। ये नदियाँ अपने मुहाने पर उपजाऊ डेल्टा का निर्माण करती हैं। बंगाल की खाड़ी में गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदियों के मुहाने पर सुंदरवन डेल्टा स्थित है। तो यहाँ पर देखिए ये नदियाँ हैं, महानदी उड़ीसा में है और गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये जो सभी नदियाँ हैं ये बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, मतलब पूरब की ओर मुहाना बनाती हैं और पूरब की ओर गिरती हैं। एक चीज़ और याद रखिएगा कि पूरब में गिरने वाली जो नदियाँ होती हैं अपने मुहाने पर डेल्टा बनाती हैं, मतलब अपने मुहाने पर ये कई भागों में ऐसे तरीकाओं में बढ़ जाती हैं, जिसके कारण यहाँ पर डेल्टा का निर्माण होता है। और देखिए नर्मदा तापी जो नदियाँ आपकी ऐसी नदियाँ हैं जो पश्चिम की ओर गिरती हैं, अरब सागर में गिरती हैं, याद रखिएगा। ये देखिए यहाँ पर आपकी बंगाल की खाड़ी है, तो यहाँ पर देखिए ब्रह्मपुत्र नदी आकर यहाँ पर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। ऐसे ही देखिए गंगा नदी आकर यहाँ पर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियाँ भी यहाँ पर डेल्टा बनाती हैं, क्योंकि पूरब की ओर जो नदियाँ गिरती हैं वो डेल्टा बनाती हैं। तो यहाँ पर देखिए ये भी डेल्टा बनाती हैं, इसी को कहते हैं सुंदरवन का डेल्टा, जो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों द्वारा डेल्टा बनाया जाता है। यही आपका सुंदरवन का डेल्टा होता है। और सुंदरवन के डेल्टा में सुंदरी नामक वृक्ष पाया जाता है, इसी कारण से इसका नाम सुंदरवन का डेल्टा है।
एक चीज़ यहाँ पर देख लीजिए, प्रवाल। प्रवाल क्या होते हैं? छोटे समुद्री जंतुओं के कंकाल हैं जिसे पॉलिप पॉलिप कहा जाता है। जब जीवित पॉलिप मरते हैं तो उनका कंकाल बच जाता है। अन्य पॉलिप की वृद्धि इन ठोस कंकालों के ऊपर होती है, जो बढ़ते बढ़ते काफ़ी ऊंचे होते हैं तथा इस प्रकार प्रवाल द्वीपों का निर्माण करते हैं। तो प्रवाल देखिए समझ में आ गया होगा कि छोटे जंतुओं के कंकाल होते हैं। ऐसे ही छोटे जंतुओं के कंकाल जब मिलते जाते हैं आपस में तो यही आपका क्या बन जाता है, प्रवाल द्वीप। आगे इसका उदाहरण मैं आपको बताऊंगी। आपका जो लक्षद्वीप है, भारत के इधर पश्चिमी साइड है, लक्षद्वीप जो है ये आपका एक प्रवाल द्वीप ही है। आगे हम इसको पढ़ेंगे भी। ये देखिए भारत में दो द्वीप समूह भी हैं। एक लक्षद्वीप अरब सागर में स्थित है, ये केरल के तट से कुछ दूर स्थित प्रवाल द्वीप है। ये देखिए वही चीज़ आ गई, लक्षद्वीप जो है आपका प्रवाल द्वीप है, याद रखिएगा एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह जो भारत के पूरब में स्थित है, भारत के दक्षिणी पूर्व दिशा में बंगाल की खाड़ी में स्थित है। क्या आप जानते हैं कि कौन सा द्वीप समूह वर्ष दो हज़ार चार में सुनामी से प्रभावित हुआ था? तो यहाँ पर देखिए कौन सा द्वीप समूह प्रभावित हुआ था, तो आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह ही है प्रभावित हुआ था। समाचार पत्रों एवं लोगों से बातचीत के जरिए जानकारी प्राप्त कीजिए। जब सुनामी भारतीय तट से टकराई थी तो किस प्रकार के लोगों ने अलग अलग तरीके से इस चुनौती का सामना किया था। सुनामी एक विशाल सागरी तरंग है जो समुद्र तल पर भूकंप के कारण उत्पन्न होती है। यहाँ पर देखिए कुछ बिंदु छूट गए थे, उनको भी देख लेते हैं। प्राय द्वीप स्थल का वह भाग होता है जो तीन ओर से जल से घिरा होता है, मतलब तीन ओर से जो भाग जल से घिरा होगा वह होगा आपका प्रायद्वीप। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, क्या आप जानते हैं बड़े देश जिनका विस्तार पूरब से पश्चिम की ओर बहुत अधिक होता है वहाँ पूरे देश का मानक समय एक नहीं होता है। जैसे भारत का मानक समय साढ़े बयासी डिग्री बताया मैंने आपको। तो यहाँ पर देखिए बहुत से देश ऐसे भी होते हैं जिनका मानक समय एक नहीं होता, कई सारे होते हैं। जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका में सात एवं कनाडा में छः मानक समय हैं। नेक्स्ट पॉइंट है देखिए जलोढ़ निक्षेप। ये नदियों के द्वारा लाई गई बहुत महीन मिट्टी होती है तथा नदी बेसिन से निक्षेपित कर दी जाती है, वही होती है आपकी जलोढ़ मिट्टी। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदियां जो होती हैं विश्व के सबसे बड़े डेल्टा का निर्माण करती हैं, जिसको क्या कहा जाता है, सुंदरवन का डेल्टा कहा जाता है। इस डेल्टा की आकृति त्रिभुजाकार है, आकृति भी देखिए इसकी पूछी जा सकती है, याद रखिएगा। डेल्टा स्थल का वह भाग जो नदी के मुहाने पर बनता है, जहां नदियां समुद्र में प्रवेश करती हैं, उस जगह को नदी का मुहाना कहा जाता है। यहाँ पर देखिए कुछ क्वेश्चन भी है, इनको भी सॉल्व कर लेते हैं, इनसे समझ में आएगा आपको कि आपने कैसे इस चैप्टर को कंप्लीट किया। हिमालय के सबसे दक्षिणी भाग को क्या कहा जाता है? तो मैंने आपको बताया कि शिवालिक कहा जाता है। सह्याद्री को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो सह्याद्री को अन्य पश्चिमी घाट के नाम से जाना जाता है। पाक जल संधि किन दो देशों के बीच स्थित है? तो मैंने अभी आपको ऊपर बताया कि भारत और श्रीलंका के बीच में यहाँ पर जो जल संधि है वो पाक जल संधि है, तो भारत और श्रीलंका ऑप्शन नंबर बीस का राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीप समूह कौन से हैं? अंडमान निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप समूह, मालद्वीप। अरब सागर में जो आपका द्वीप समूह स्थित है वो है आपका लक्षद्वीप समूह, ऑप्शन नंबर बीस का राइट हो जाएगा। साथ ही में लक्षद्वीप समूह से एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि ये आपका प्रवाल द्वीपों से बना है। नेक्स्ट देखिए भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला मैंने बताया आपको भारत की अरावली है। तो यहाँ से देखिए आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ ही में जो भी चैनल पर नए हो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही वीडियो आपको आगे भी मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.